ये दोनों कितना ज़्यादा जानलेवा है किसी को पता ही नहीं है। आज मैं आपको बतलाने वाला हूँ। चाहे ये मिल्क शेक है, बादाम शेक है, फालूदा है या मार्केट में मिलने वाला इस तरीके का कोई भी चाउमीन, मैगी, मोमोज कोई भी चीज़ है, इसमें एक ऐसा केमिकल मिलाया जाता है ना, शायद आप लोग को पता ही नहीं होगा। आज मैं आपको बतलाता हूँ। सबसे पहले मैं आपको बतलाने वाला हूँ इस तरीके का चटपटा खाने का बारे में, उसके बाद मैं आपको फालूदा के बारे में बताऊंगा। दोस्तों, जो भी चाउमीन है, मैगी है या रेस्टोरेंट में कोई भी खाना मिल रहा है, जैसे पनीर है या चिकन है या कोई भी चीज़ है, ये आप लोग खाओगे ना तो आपको अलग तरीके का टेस्ट आएगा और मज़ा आएगा। ऐसा क्यों आता है वो जानिए। ऐसा इसलिए आता है क्योंकि इसमें एक तरीके का केमिकल डाला जाता है जिसको अजीनोमोटो बोलते हैं। अजीनोमोटो किस तरीके से काम करता है वो सुनिए। बिना अजीनोमोटो का भारत के किसी भी दुकान में, किसी भी ठेला पे, किसी भी रोड साइड में, जो भी आपको नुक्कड़ पे कोई भी दुकान दिखाई पड़ता है, बिना इस केमिकल का कोई भी fast food वाला नहीं बेचता है। अब जानिए कि ये केमिकल इसमें खास क्या है। दोस्तों, इसमें खास ये है ना कि ये केमिकल जीभ पे जाने के बाद जो टेस्ट बड है ना उसको इन्हेंस कर देता है। आप लोग एक तरीके से समझो कि जीभ पर अगर हल्का हल्का सा कट लगा दिया जाए किसी चीज़ से और फिर उस पर नमक डाला जाए तो कैसा होगा, आपको छनछना के लगेगा, मतलब एकदम फट से टेस्ट आएगा। उसी तरीके से ये अजीनोमोटो काम करता है। अजीनोमोटो जा करके टेस्ट बड को एक्टिव कर देता है। एक तरीके से तरीके से समझ लो कि ये एडिक्टिव का काम करता है और फिर जो आप खाना खाओगे ना थोड़ा सा ज़्यादा टेस्ट आपको लगेगा। और इसके अलावा वो क्या करता है अजीनोमोटो कि आपके मुंह में सलीवा जो थूक है उसको ज़्यादा से ज़्यादा निकालता है, जिसके वजह से food ब्रेक डाउन होता है और साथ ही साथ टेस्ट बहुत ज़्यादा लगता है। लेकिन इसका नुकसान क्या है? इसका नुकसान अगर लॉन्ग टर्म में देखा जाए तो अनेकों तरीके का प्रॉब्लम है। कैंसर है, लीवर, किडनी, साथ ही साथ स्टोमक या स्टोमक में जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होता है उसके लिए बहुत सारी चीज़ों में ये नुकसान कर सकता है। और बिना अजीनोमोटो का कोई भी fast food वाला बनाएगा तो टेस्ट ही नहीं आएगा। अब दोस्तों समझ लो कि ये कितना ज़्यादा नुकसानदायक है। दोस्तों, ये जो अजीनोमोटो होता है इसमें कोई भी टेस्ट नहीं होता है, लेकिन जब ये food में एक चुटकी भी मिला दिया जाता है ना तो food का टेस्ट सीधे डबल और ट्रिपल कर देता है। सोच लो कि ये कितना ज़्यादा घातक है। अब मैं आपको बता रहा हूँ कि ये फालूदा में क्या होता है। दोस्तों, मार्केट में फालूदा या मिल्क शेक, बादाम शेक आप लोग बहुत शौक से अपने बच्चे को पिलाते हो, लेकिन इसमें जो चीनी यूज़ किया जाता है ना वो एक अलग तरीके का चीनी यूज़ किया जाता है। वो हल्का सा चीनी मिलाया जाएगा ना तो पूरे के पूरे मिल्क शेक को मीठा कर देता है। और वो चीनी क्या करता है कि आपके बॉडी में इतना ज़्यादा नुकसान करेगा ना कि आप लोग सोच नहीं सकते हो। साथ ही साथ आई के कैंसर में भी उस चीनी का योगदान है। दोस्तों, इसके अलावा इसमें कस्टर्ड पाउडर होता है जिसका टेस्ट बहुत ज़्यादा आता है। लोग सोचते हैं कि ये दूध का बना हुआ है, मलाई का बना हुआ है, लेकिन ऐसा नहीं है। पानी में दूध मिला करके हल्का सा कस्टर्ड पाउडर जब मिला दिया जाता है ना, तो उसका रंग और गाढ़ापन चेंज हो जाता है और फिर उसमें वही जो नेचुरल आर्टिफिशियल जो चीनी है वो मिला दिया जाता है और उसके बाद मार्केट में परोसा जाता है तो लोग को बहुत ज़्यादा टेस्ट आता है। दोस्तों, कभी-कभी पीते हो तो नुकसान तो नहीं करेगा, लेकिन अगर लॉन्ग टर्म तक पीते हो तो बहुत तगड़ा वाला नुकसान करेगा। इसीलिए अपने बच्चों को, अपने आप को कभी भी इस तरीके के मार्केट के खाने से अपने आप को बचाएं। और ये जो आपको चटपटा खाना दिखाई पड़ता है ना, मोमोस वगैरह, अगर आप ज़्यादा दिन तक खाओगे ना, आपका जो टेस्ट बड है वो ख़राब हो जाएगा और फिर घर का खाना आपको अच्छा ही नहीं लगेगा। आप लोग ये इमेजिन कर लेना कि होटल का खाना खा करके आप लोग घर का कोई अच्छा सा भी खाना खाओगे ना जस्ट बाद, तो आपको अच्छा लगेगा ही नहीं। उसको रिकवर करने में 24 घंटा 42 घंटा लग जाता है। तो सोच लो कि कितना ज़्यादा ये नुकसानदायक है। अगली बार जब भी जाए तो आप लोग अपने fast food वाले को बोल सकते हो कि अजीनोमोटो उसमें ना मिलाए। तो हमारे इस चैनल पे पेड़ पौधा साथ ही साथ खाने पीने से रिलेटेड बहुत सारी जानकारी आती रहती है। इसलिए अगर आप लोग अपने आप को भी बचाना चाहते हो या फिर पड़ोसियों वाले को भी हेल्दी देखना चाहते हो तो इस पेज को फॉलो कर लीजिए, जिसका नाम है शिवानी इको पाठशाला। दोस्तों, हम लोग मिलते हैं ऐसे ही बहुत सारे वीडियोज़ में, तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखिए। टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।